हाई फ्रेंज नमस्ते वेलकम बैक टो माइन चैनल आज आज हम लोग बात करेंगे जैसे कि हमारे बेवी कि जुब शॉलिड स्टार्ड हो जाती है हम लोग बेवी को दिना फूरू करते हैं जो हम बेवी को सेलाक्स देते जो नया मा बंध्री जो से के एक निव मोमे उसके दि मा बहुत कुछ चीजी तो पता ही नहीं होती है हुम देख देख देखे सिख्थे दूसरे बताने सिख्थे हम घ्रेंस से सिख्ते हैं तो इसलिए एक मा के दिल में डावड ज़रूर था कि वह आपकी बच्चों को लेकि उत्ना के रहता है को जो हम से लक्स दे पानी के साथ द पहले आपके बता देरें, सिम्प्ली सी चीज्च़ कि आपके साथ देग्गे, दूध के साथ देने की जब डाउट पके देर मात में आती है, जब बेबी आपके पहले 6 मूंद की होने के बाद हम सरेलाक सोरू कर दें, खाली जो शीप चरिलाक सो नहीं दे रहें उसे साथ में बहुत कॉंटिटी में जिसके आपूल वाइल करके बाना वो सची भी हम दे रहे हैं तो हमको उसमें दूद देने की ज़रूत नहीं है और हम पानी की बात करी हैं उसको पानी में चल्लास को दना चाहिए क्योंकि अगर बच्चे को दूद को डाजेशन करना बहुत मुश्किल होता अगर हम उसमें और आउट्सेट बला दूद मिला देंगे चोट चोड़े बच्चे वो दूद को डाजेशन नहीं कर भाएंगे को तरह उनko रहर श्करच्ट, हम अगरब बुट को पानी दना चाहिए जरी रहा इमने इमनियर सिस्टेम कहों पर उभाद वाद शुडन एक आप पोच्छा को में आप डिल्ग करें अपनि रिल्ग की तोसमें और हमको दूद रहे हो और हमको दूद की अइक्साइड रोग करनी की जोरूत नहीं है यह थी आज का इस वीडियो को अच्छा लागा थोड़ा सा इंफर बुटी वागा लाइक कमेंड से आप दो रूप करेंगा है मिलसे नेक्ष्ट वीडियो को तब तक के लिए बाइबाइबाइब